एक और प्रिश्णाया है पुले महारास्री सल लेखना क्या है और इसकी बिध्धी क्या है बहुत अच्छा प्रिश्म पुले साभुजन जो है अपनी जीवन भरकी जो साधना करते हैं वो इसकी बिध्धी करते हैं को जो सल लेखना पूर्वख मरना हो सम्मेक प्रकार से जो आत्मा का और सरीर का लेखन करना क्रस करना सरीर और कसायों को क्रस करना एस सल लेखना है और ये सल लेखना बुले आठ बरसे और जीवन के अंतिम च्छन तक हम धाना कर सकते हैं आज़ा समत्र व्रद्श वामी ने कहा है के सल लेखना कब धन करना चे तो उपसर आए पर दुरुविच्च परने पर उपसर तो जरसी रुजायां जरसी भापाने पर रोव होने पर निप्रतीकारें और जिसका प्रतीकार नहीं कर सकतें एसले थोड़ा जो खावगे आ कोड इस इसे मुझ लूब होते हैं और ओलने हैं अनुदे जोC समझ की दी आती है अन्ता धर्म की हसोती साथु की हसोती तो देख रहे हैं जब योग गुरु जब ऐसा क्या उपसर आने पर जर्विक्षि दुर्विक्षि पढ़ने पर जर्शी बढ़ाप आने पर रोग आजोई जिसका प्रितिकार निके जा सके उस समय धर्म की रक्षा के लिए इस सलीर को अचार शिर्पोटी मराजने भ्रवत दिया रादना और अचार अमित्कति स्वामी ने मर्ड कंडी का गरंद में उसकी बिधी बताई है कि सलीर ना उतकी साथ बारे साल की सलीर ना होती है जाने और शार की सब्सक्राइब चार वरस तक उप्रतप नियम संदाना करना चार वरस तक नना उप्रतप करना उप्रतप नहीं क्या रहा है जाने और नहीं प्रतप नहीं चार वरस तक रस जाकरना आपक नहीं रस अदूर का वीटे का गीर का देल का आधिम जो हैं रस पाई जो हैं और दो साल तक अन्य का त्यार चार चार दुनिया और उसके बाद दो साल तक पुराव जो हैं अनाज का त्यार कर दिया एक बरस दूर चार आधी पदले पदात आधी गिन करेंगे ऐसा हुए संकल्पर और उसके बाद छे महीने की इस्तिति में मंद्रीती से उपवास करना मंद्र कती से उपवास करते हैं और उसके बाद जो हैं नियुम से जो है छाज छाज के बाद जो है कान जी आधी कान जी छाज और उसके बाद पुबला हुआ पानी और उसको वित्यार करके फ़र वासा दी जो है धान करते हैं ऐसी वर संदिकना की कठनी तपस्या होती हैं हम जो सल्विगना करते हैं ऊड़े समादी कोरो सल्विछना करता है और समाधी जहां पर कोई आधी हो न या भियाधी हो न अई अपादी वोई परीपास्तव में समाधी होती हैं जादुजन उस समाधी की पुरे जीतिवी बर अपनी साथना करते हैं जीवन के अंतिम्चनों में उसको सहर रुप में, संतारुप में उसका पालन करके उस समाधी मन को करते हैं, सलिखना मन करते हैं जो उत्किस सलिखना कर लेता है, उत्किस काल में कर लेता है, उत्किस भाव से करता है, उत्किस भाव से मुक्ष जला जाता है, या दो तीन भाव में कुछ ला जाता है, अत्मा सांतार भाव में वह जिस्चित ही मुक्ष लाता है, ऐसा हमारा सास्तों का जो जाता है, उसको मै यहाना चीज समय चीज ओम नमास